तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ samsung की जो गैलरी ऐप होती है दोस्तों, उसके अंदर के कुछ नए फीचर या आप बोल सकते हैं कुछ ऐसे हिडन फीचर बताने वाला हूँ। क्या ये नए फीचर है और क्या ये हिडन फीचर है, कैसे उसको यूज करेंगे आगे आपको बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे मिलती रहे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ samsung gallery के कमाल के नए फीचर और हिडन फीचर। तो उसके लिए सबसे पहले जाना है आपको अपने मोबाइल की गैलरी में। गैलरी में जाने के बाद आपको अपनी कोई सी भी फोटो को वहां पर एडिट पे ओपन कर लेना है। एडिट पे ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको ऐसा एडिट में ऑप्शन आ जाएगा। आपको ये जाना है थ्री डॉट्स पे और सबसे पहले जाना है इसको अबाउट फोटो स्टूडियो में। जैसे ही देखेंगे आपको एक नया अपडेट यहाँ पर अवेलेबल मिल रहा होगा photo editor का। तो आपको सबसे पहले इसको अपडेट कर लेना है अपने मोबाइल को गैलेक्सी स्टोर में जाके। आप चाहें तो गैलेक्सी स्टोर से भी कर सकते हैं और चाहें तो यहाँ से भी कर लें। आप देखेंगे इस अपडेट को कब रोल आउट किया गया। अगर मैं आपको डायरेक्टली ले जाऊँ यहाँ से, अगर मैं आपको डायरेक्टली ले जाऊँ यहाँ से गैलेक्सी स्टोर में, तो आप देखेंगे आपको यहाँ से भी दिख जाएगा कि एक नया अपडेट यहाँ पर अवेलेबल है। तो आप देखेंगे आपको यहाँ से भी एक नया अपडेट अवेलेबल मिल रहा है। नीचे की तरफ आएंगे, इस अपडेट को रोल आउट किया गया तीन अप्रैल के तीन अप्रैल को रोल आउट किया गया, जिसका साइज है ट्वेंटी नाइन एम बी का, version number three two point two two point three nine. तो इसमें अपडेट्स में वैसे तो कोई नए चेंजेस नहीं किए गए, बट इस अपडेट के बाद कुछ नए चेंजेस वहां पर आपको लगेंगे और साथ में बग फिक्सेस तो हंड्रेड परसेंट किए ही जाते हैं। तो पहले तो कर लेते हैं इसको अपडेट। अपडेट होने के बाद मैं आपको कमाल के हिडन फीचर बताऊंगा जो को आप, जो कि आपको मिलने वाले हैं samsung gallery ऐप में। तो फाइनली हो चुका है ये इंस्टॉल। इंस्टॉल करने के बाद आपको यहीं जाना है वापस samsung gallery में और आपको एडिट पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप एडिट पे क्लिक करेंगे यहाँ पर ऑप्शन खुल जाएगा और ऐसे ही एडिट के लिए आपको खुल जाएगा। सबसे पहला चेंजेस यहाँ पर दिया गया है फिल्टर वाले ऑप्शन पे। जैसे ही आप फिल्टर वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो आपको यहाँ पर पहले तो फिल्टर मिल जाएंगे जो कि यहाँ पर इंस्टॉल्ड होंगे या फिर जो भी आपके मोबाइल में होंगे सब आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। अब इसमें नया चेंजेस क्या किया गया है, यहाँ पर आपको एक नया प्लस का आइकन दे दिया गया है। मेरे पास तो अभी आया और जब आप फर्स्ट टाइम खोलेंगे तो आपको एक ऑप्शन भी दिखाएगा वहां पर। यहाँ दे दिए गए, यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, download filter and create filter. Download filter में जब क्लिक करेंगे तो वहां पर क्या होगा, ये आपको ले आएगा गैलेक्सी स्टोर में और वहां पर आपको इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए ऑप्शन दे देगा। ये तो हो गया नॉर्मल किया, ये तो पहले भी था और अभी भी है। इसमें एक नया चेंज और दे दिया गया है क्रिएट फिल्टर का। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, जैसे ही आपको क्लिक करेंगे वो आपको गैलरी में ले जाएगा। गैलरी में आने के बाद आपको क्या करना है, जौन सी फोटो या वीडियो का या फोटोज का जिसका आपको इफेक्ट उसमें डालना है या बोल सकते हैं वो इफेक्ट आपको अपने वाले वाले फोटोज में डालना है, तो आपको उस फोटो को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप उस फोटो को सिलेक्ट करेंगे वो इफेक्ट ऑटोमेटिक उसके अंदर आ जाएंगे और उसकी तरह वो वहां पर बन जाएगा। आप देख रहे होंगे और सेम उसकी तरह बनने का इफेक्ट डालने का कोशिश करेगा। तो इस तरीके से वाला फीचर काम करेगा। आप कोई से भी नेट से कहीं से भी डाउनलोड करके और वो इफेक्ट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहला चेंजेस मुझे यही लगा।
उसके बाद यहाँ पर जो सेकंड चेंजेस लगा है, यहाँ फिल्टर हो गया। उसके बाद यहाँ पर आएंगे सेकंड में आप, यहाँ पर आपको दिया गया है ब्राइटनेस का ऑप्शन। तो यहाँ से आप इसको लाइट को ब्राइटनेस कर सकते हैं, जो कि पहले था, इसमें कुछ नया चेंजेस नहीं है, पर पहले था, पहले कुछ बग्स होंगे, यहाँ पर उसको फिक्स आउट कर दिया गया है। लाइट में देखेंगे, ब्राइटनेस देखेंगे, आप कम ज़्यादा इजीली यहाँ पर अच्छे से उसको कर सकते हैं। और एक एक्सप्लोजर, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल दी गई दी गई हैं। Contrast, highlights, shadows and saturations, tint, मतलब सब चीज़ यहाँ पर आपको दी गई है ताकि आप अच्छे से फोटो को एडिट कर सकें और जिसका आप यूज़ कहीं भी करना चाहें तो कर सकते हैं, और आप सेव करना चाहें तो ऊपर से सेव भी कर सकें। ये तो हो गया पहले से ही था, ये तो पहले ही था, इसमें खाली बक्स आउट को फिक्स आउट किया गया। उसके बाद यहाँ पर आएंगे, जब आप यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर आएंगे लास्ट वाले ऑप्शन में, यहाँ पर जो ड्रॉ का ऑप्शन दिया गया है इसमें कुछ नया चेंजेस कर दिया गया है। कैसे, लाइक मुझे यहाँ पर ये जो मेरी वॉच दिख रही है, मुझे इसको हाईलाइट करना है, मुझे इस घड़ी को यहाँ पर करना है, तो मैंने यहाँ पर यूँ राउंड करा तो आप देखेंगे ये घड़ी ऐसे में बहुत बेकार लग रही है, मतलब क्या बोल सकते हैं, राउंड सही शेप में नहीं आया है। तो आपको उसको प्रॉपर शेप में करना हो तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, आपने इस राउंड को ऐसे करके यूँ करना है और यहाँ पर थोड़ी देर अपना पेन को होल्ड कर देना है, तो आप देखेंगे वो परफेक्टली होल्ड हो गया और हाईलाइट अलग से हो रहा है। आप देख सकते हैं अगर आप यहाँ पर कुछ भी करेंगे और उसको थोड़ी देर होल्ड करके रखेंगे तो परफेक्ट शेप में आ जाएगा। और अगर आप यहाँ पर रेक्टेंगल का शेप लेते हैं तो आप रेक्टेंगल को भी यहाँ पर शेप आउट कर सकते हैं। आप देख रहे होंगे, मतलब जिस जिसमें आप उसको शेप करना चाहेंगे आप उसमें वो शेप कर सकते हैं। आपको सिंपली करना क्या है, आपको वहाँ पर थोड़ी देर क्लिक करके रखना है। जैसे मान लो मुझे ये यहाँ पर इसको हाईलाइट करना है, तो मैंने यूँ करा और यूँ मैंने इसको कर दिया, तो आप देखेंगे वो आराम से स्क्वायर बन गया है। ऐसे ही अगर आपको ट्रायंगल ट्रायंगल बनाना है तो आप यहाँ पर करके यूँ छोड़ेंगे तो ट्रायंगल बन जाएगा। मतलब कि आप कुछ भी यहाँ पर परफेक्टली कर सकते हैं, अपने हैंड से बना हुआ भी, तब भी आप उसको यहाँ पर कर सकते हैं। ऐसे ही अगर आपको दूसरी शेप में भी करना हो तो आप दूसरी शेप में भी यहाँ पर कर सकते हैं। इस तरीके से ये वाला फीचर को आप एड ऑन कर सकते हैं, इस फीचर का यूज़ कर सकते हैं। इसका फीचर का यूज़ ऐसा है कि हमें किसी चीज़ को हाईलाइट करना है या कुछ भी हमें ड्राइंग करनी है तो हम उसको परफेक्टली कर सकते हैं ताकि वो स्ट्रेट रहे, क्योंकि हम डायरेक्ट पेन अपने उससे करेंगे हैंड से तो इतना परफेक्ट नहीं आएगा। उसके थ्रू आप उसको परफेक्टली कर सकते हैं। सिंपली आपको उसको ड्रैग करना है एंड होल्ड करके रख लेना है तो वो वहाँ पर राउंड शेप पूरा का पूरा जैसा कि आ चुका है। तो इस तरीके से आप इस फीचर को यूज़ कर पाएंगे। दोस्तों यही नए चेंजेस और यही हिडन फीचर ऐड ऑन किए गए samsung gallery ऐप में, जो कि मैंने आपको बताया। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you.
उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक जरूर करें, और अगर आपको लगता है वीडियो कुछ कमी है तो डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली इंस्टाग्राम या फेसबुक पे डीएम करके ही पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज यार चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दो, ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे मिलती रहे। तो thank you.